हलो लॉर्नर्स तो कैसे हैं आप लोग इफफूस है देन बड़ी ही खुशी की बात है इट्स ग्रेट फो यू और नहीं है तो रहे ना यार किसने रोक रखा है तो चली सुरू करते लेशन 4 जिसे नाम दिया गया है वाइल्ड अनिमल्स जंगली जानवर लर्णिंग ऑब्ज किस तरह का जगा है तो चली फटा फट से अपने अंसर कमेंट बॉक्स में लिखे आम वेटिंग फॉर आंसर इडेंटिफाइए नीचे दिये गए तस्वीरों में किसी छे जंगली जानवरों की पैस्टान करें स्नेक डियर अलिफैंट जिराफ आउल लायन वाइड अनिमल जंगली जानवर सम एनिमल्स लाइक टाइगर लायन लियोपार्ड बियर फॉक्स वुल्फ एंड क्रोकोडाइल लिव इन फॉरेस्ट बाग सेट तेंद्वा भालू लॉम्री भेडिया और मगरमच जैसे कुछ जानवर जंगलों में रहते हैं दे आर कॉल्ड वाइड अनि जंगली जानवरों के घर वाइड अनिमल्स लिव इन डिफ्रेंट काइंड ओफ प्लेसे जंगली जानवर अलग अलग तरह के जगहों में रहते हैं सम लीव ओन लैंड सम इन वाटर एंड सम उन ट्रीज कुछ जमीन पर रहते हैं कुछ पानी में और कुछ पेड़ों पर अ हाला कि नीचे आस्रा लेते मिच रहते हैं अनिमल्स सच अज बर्ट्स मंकीज पांडास एंड स्कॉरल्स मेक दियर होम्स ऑन दा ट्रीज पक्छी बंदर पांडा और गिलेरी जैसे जानवर पेड़ों पर अपना घर बनाते हैं अनिमल्स सच अज मोल्स रैट्स रबिट्स जानवर जैसे मोल्स चूहें खरगोस और साप जमीन के छेद में रहते हैं लायन्स एंड टाइगर्स लीव इन अडेन सिर और बाग गुफा में रहते हैं बेर्स लीव इन केव बालू गुफाओं में रहते हैं हिपोपटमस एंड क्रोकोडाइल लीव बोथ on land and in water दर्याई घोडा और मगरमच जमीन पे और पानी दोनों में रहते हैं Eating habits of wild animals जंगली जानवरों के खाने के तरीके या आदते Different wild animals have different eating habits अलग-अलग जंगली जानवरों के खाने के आदते अलग-अलग होती हैं On the basis of eating habits they can be classified as herbivores, carnivores, omnivores and scavengers खाने के आदतों के आधार पे उन्हें साकाहारी, मानसाहारी, सर्वहारी और scavengers मिस मरे हुए जानवर को खाने वाले जानवरों के रूप में बाटा जा सकता है herbivores, मिस साकाहारी Animals like elephant, deer, rabbit, giraffe and hippopotamus eat grass, leaves and fruits हाथी, हीरन, खरगोस, जिराफ और दर्याई घोड़े जैसे जानवर पत्ते, घास और फल खाते है These are called plant eating animals और herbivores इन्हें पेड़ पौदे खाने वाले जानवर या साकाहारी कहते है Carnivores, मिस मानसाहारी Animals like tiger, crocodile and wolf kills other animals and eat their flesh बाग, मगरमच और भेड़िये जैसे जानवर दूसरे जानवरों को मालते हैं और उनके मात खाते हैं These animals are called flesh eating animals और carnivores इन जानवरों को मात खाने वाले जानवर कहा जाता है जो मानसाहारी होते हैं Omnivores, सरवहारी Animals like bear and crow eat plants as well as flesh of other animals भालो और कवव जैसे जानवर पौधों के साथ साथ अन्य जानवरों के मात खाते हैं These animals are called omnivores इन जानवरों को सरवहारी कहा जाता है Scavengers, मिस मरे हुए जानवरों को खाने वाले जानवर Some animals like hyena, vulture and jaggle eat the flesh of dead animals कुछ जानवर जैसे लकडबगा, गीद और स्यार मरे हुए जानवरों का मास्क खाते हैं In this way, they help to keep the forest clean These animals are called scavengers इस तरह भें जानवरों को साफ रखने में मदद करते हैं इन जानवरों को सफाई करने वाले जानवरों के रूप में भी जाना जाता है Protecting wild animals, जंगली जानवरों की रक्षा करना Forests are the homes of wild animals जंगल जंगली जानवरों का घर है But when people cut down trees and clean forests, their natural sellers get destroyed लेकिन जब लोग पेडों को काटते हैं और जंगलों को साफ करते हैं तो प्राकिर्थिक के आश्रे नस्ट हो जाते हैं People also hunt animals for getting different products लोग अलग अलग चीज़ों को प्राक्ट करने के लिए भी जंगली जानवरों का सिकार करते हैं For example, tigers are killed for their skin and elephants are killed for their tusks उधारन के लिए बागों को उनकी तवचा के लिए और हाथियों को उनके दाथ के लिए मार दिया जाता है Animals such as tiger, gant panda, indian rhinoceros, leopard and some birds are in danger and are left very few in numbers जानवर जैसे बाग, विसाल, panda, भारतिय, गेंडे, तेंदवे और कुछ पक्षी खत्रे में हैं और संख्या में बहुत कम बचे हैं If we do not protect these animals, so they will become extinct अगर हम इन जानवरों की रक्षा नहीं करते हैं तो जल्द ही वे विलुप्त हो जाएंगे No more, थोड़ा और जाने Many animals like dinosaur, woolly mammoth and dodo died many years ago, they have become extinct Dinosaur उनी भी साल का हाथ थी और dodo जैसे कई जानवरों की कई साल पहले मिर्ट्यों हो गई वे विलुप्त हो गए हैं Let us recall तो चली फिर से याद कर लेते हैं कि हमने इस lesson में क्या क्या सीखा Animals that live in forests are called wild animals वैसे जानवर जो जंगलों में रहते हैं, जंगली जानवर कहलाते हैं Wild animals live in different kind of places जंगली जानवर अलग अलग तरह के जगहों में रहते हैं On the basis of eating habits, wild animals are classified as herbivores, carnivores, omnivores and scavengers खाने की आदतों के आधार पर जंगली जानवरों को साकाहारी, मानसाहारी, सरवाहारी और मरे हुए जानवरों को खाने वाले जानवर के रूप में बाटा गया है Animals like tiger, gint panda, indian rhinoceros, leopard, etc. are in danger and are left very few in numbers बाख, विसाल, panda, भारती, गेंडे, तेंदुए, आधी जैसे जानवर खत्रे में हैं और संख्या में बहुत कम बचे हैं Test your knowledge, तो चलिए जली से देख लेते हैं कि इस लेसन में हमें किन क्रिश सवालों के जवाब देने हैं Tick the correct option, tick the correct option, tick the correct option, which of the following is a herbivore? निमलिखित में से कौन सा एक साकाहारी है? Elephant, an endangered animal एक लुप्त प्राजानवर, जो खत्रे में हैं और जल्द ही इनकी परजातियों के खत्म होने की संभावना है Rhinoceros, which of the following is an angstic animal? निमलिखित में से कौन सा एक विलुप्त जानवर है? निमलिखित में से कौन सा एक विलुप्त जानवर है, जो मरें हुए जानवरों को खत्म होने वाला है? Same, we should save water, वे पानी बचाना चाहिए A frog lives both on land and in water, एक मेढ़क जमीन और पानी दोनों पर रहता है Omnivores eat both plants and flesh of other animals, सरवाहरी पौधो और जानवरों के मास दोनों खाते हैं Right T for true and F for false the following statements T लिखना सही और F लिखना गलत statement के लिए Elephants are killed for their tusks हाथी अपने दातों के लिए मार दिये जाते हैं True statement लिखेंगे T Lion is a domestic animal There एक घरेलू जानवर है False statement लिखेंगे F A monkey lives on trees Bandar पेडों पे रहते हैं True statement लिखेंगे T Snacks live in holes in the ground ताप जमीन के छेद में रहते हैं True statement लिखेंगे T Answer the following questions नीचे दियेंगे सवालों के जवाब दे Wild or wild animals Explain with examples जंगली जानवर क्या है? उधारन के साथ समझाएं Answer Animals that live in forests Are called wild animals Elephant, lion, tiger, giraffe Are examples of wild animals वैसे जानवर जों जंगलों में रहते हैं जंगली जानवर कहलाते हैं हाथी, सेर, बाग, जिराफ जंगली जानवरों के उधारन हैं Differentiate between herbivores, carnivores and omnivores साकाहरी, manसाहरी और सर्वाहरी के बीच अंतर Answer Herbivores are plant eating animals Carnivores are flesh eating animals and omnivores eat plants as well as flesh of other animals पौदे खाने वाले जानवर साकाहरी होते हैं मास खाने वाले जानवर मानसाहरी होते हैं और सर्वाहरी पौधों के साथ-साथ दूसरे जानवरों के मास भी खाते हैं Why do people hunt wild animals? लोग जंगली जानवरों का सिकार क्यों करते हैं? Answer People hunt wild animals for getting different products For example, tigers killed for their skin And elephants are killed for their trust लोग जंगली जानवरों का सिकार करते हैं अलग-अलग तरह की चीजों को प्राप्ट करने के लिए जैसे बागों को उनकी तौचा के लिए मारा जाता है और हातियों को उनके दातों के लिए मार दिया जाता है Name the various shelters that wild animals made जंगली जानवरों के द्वारा बनाए गए अलग-अलग आस्रियों के नाम बताएं आस्रियों मिन्स जंगली जानवरों के घर Answer Different wild animals take shelter in different places of forest Monkeys, pandas and squirrels make their homes on the trees Lions and tigers live in a den Beers live in caves अलग-अलग जंगली जानवर जंगल के अलग-अलग जगहों में रहते हैं Bandar, panda और गिलहरी पेड़ों पर अपना घर बनाते हैं सेर और बाग गुफा में रहते हैं और भालू भी गुफाओं में रहते हैं Okay, that's all for today Thanks for learning new things